तो जिसा मैंने आप से कहा था कि हम जल्दी ही आएंगे एक नई वीडियो को लेकर तो ये लिजे आपके लिए एक इंट्रेस्टिंग वीडियो जो कि एक स्लेशर होरर मुवी पर होने वाला है दोस्तों मेरे पास कई सारे वीवर्स की स्लेशर मुवी के लिए रिक्वेस्ट आई हुई थी जो कि रॉंग टर्न से मिलते जुलती हो तो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक एसी स्लेशर मुवी जो कि काफी अच्छी मुवी है इस मुवी का नाम है इंप्रेड जिसे की एलेक्स चेंडिनन ने डिरेक्ट किया हुआ है जिसके आयमडीबी रेटिंग 6.2 आट ओफ 10 स्टार से और ये मुवी 2011 में रिलीज हुई थी जो कि काफी इंट्रेस्टेंग मुवी है तो अब आपका ज़्यदा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और शुरू करते हैं हमारा आज का ये वीडियो मुवी की स्टार्टिंग में हम एक कपल को देखते हैं जो की आराम से पिकनिक इंजोय कर रहे थे उनके पीछे एक व्यक्ती अपनी कुलाडी से लकड़े काट रहा था जिससे की वो कपल डिस्टरब हो रहे थे फिर वो कपल लेमनेट पीने लगते हैं जिससे देखकर वो व्यक्ती उनके पास आता है और उनसे लेमनेट की मांग करता है जो कि दोनों को काफी अजीब लगता है और वो दोनों उस आदमी के इस बहेवियर से काफी नाराज होते हैं जिसके बाद वो आदमी गुसे में आ जाता है और वो उस वेल ट्रेस्ट आदमी के सिर में अपनी कुलाडी दे मारता है जिसके बाद वो उस लेडी का पेर अपनी कुलाडी से कार्ड दिता है और फिर वो उस कुलाडी का दूसरा वार लेडी के सीर पर करता है जिससे के कुलाडी उसके सीर में धस जाती है और वो दोनों मारे जाते हैं अब ये बस एक मूवी थी जिसे टीम जेब और ड्वाइड वैन में बेटकर देख रहे थे और उनके साथ एक सेम नाम की लड़की भी थी जिसका इन सब में कोई इंटरेस्ट नहीं था अब ये चारो टीनेज क्रीमनेल्स थें जो छोटे मोटे अपराद कर चुके थे और सजा की रूप में उन्हें एक विलेज में कमिली सर्विस के लिए बेजा गया था जहां पर केट और जेफ उनके केट एकर थे और उन्हें ले जा रहे थे अपनी जर्नी के दोरान उनकी वेन का नेविगेशन काम नहीं कर रहा था और उन्हें मैनुवल मेप के जरिए उस विलेज तक जाना पड़ता है और वो रास्ते में देखते हैं कि कुछ लोग जिनमें बच्चे भी शामिल थे एक आदमी को स्केर करो की तरह बांद कर उसके शरीर में एक नुकीली रोल को गुसा रहे थे लेकिन दूरी ज्यादा होने के कारण उन्हें कुछ साफ सब दिखाएं नहीं देता और वो इस इंसिडेंट को इड्नोर कर देते हैं जिसके बाद जल्दी ही वो सभी मोटलेक विलेज में आ जाते हैं जहां पर उन्हें एक को कोटो मिलता है जिसमें एक अजीब से फैमिली थी फिर केट और जेफ चारों को वो कोटेज साफ करने को कहते हैं क्योंकि आने वाले एक हफते तक उन्हें इसी कोटेज में रहेना था उस कोटेज के साफ होने के बाद जेफ और केट चारों को विलेज के विजिट पर ले ज जाते हैं और अंदर जाने पर उन्हें अजीब अजीब से लोग बेटे हुए दिखाई देते हैं जो कि उन्हें ही गूर रहे थे वे सभी वहाँ पर कोल्टिंग ओर्डर करते हैं लेकिन उस बार में सिर्फ अलकोहल और लेमोनेट ही होता है और इसी कारण सभी को लेमोनेट और करना पड़ता है केट की मुलाकात बार के ओनर जीम से होती है जो उनसे कहता है कि उन्हें कुछ भी परेशानी हो तो वो उसे बता सकते हैं फिर दो लोग उस बार में एक अजीब सा बेक लेकर आते हैं और जीम उन्हें पीछे कर रास्ते से आने का कहता है जिससे सुनकर सबी को काफी अजीब मेहसूस होता है कुछ देर के बाद सेम इस मोग करने के लिए उस बार से बाहर चली जाती है जहां पर एक अजीब से आदमी आकर सेम को परेशान करने लगता है जिसे जिम वहां से बगा देता है और फिर सबी लोग उस बार से वापस अपने कोटेज की चले जाते हैं अगले दिन जेफ सभी को सेफटी जेकेट देकर ये कहता है कि वो सभी लोग विलेज के बारी इलाकों में जाकर कुछ नया एक्स्प्लोर करेंगे जिसके बाद सभी वहाँ के लिए निकल जाते हैं वो रास्ते में जेब पहाड़ी के उपर कुछ लोगों को द पड़े थे जेफ सभी को दोदो के ग्रूप में बाट कर उन्हें एक गेम देता है जिसमें सभी को कबाड़ पड़े ट्रेन के डबों में जाकर काम की चीज़े जुटानी थी जिससे वो शेहर में जाकर बेच सके और सोसाइटी के लिए फंड इखटा कर सके टीम जेब और द्वाइट को वहाँ पर एक केबिन मिलता है जिसमें कुछ टूल्स पड़े हुए होते हैं और वो केबिन ओनर की बिना इजाज़त के वो टूल्स वहाँ से उठा लेते हैं अब सभी को ये काम दिया गया था कि जरूरत का सामान वहाँ से इखटा करना है लेकिन जेब और अपनी शरारतों से बास नहीं आते और बचा हुआ सामान भी तोड़ने लगते हैं जिससे जेब डाड़ देता है लेकिन वो उसकी बात नहीं सुनते इधर केट ट्रेन के एक डब्बे में कुछ सामान इखटा करती है और उसे महाँ पर डब्बे में कोई व्यक्ति भागता हुआ दिखाई देता है और जब वो उसके पीछे जाकर चेक करती है तो उसे पता चलता है कि वहाँ पर कई सारी मेगजिन्स पड़ी हुई है जिनके मुझ कुछ जानवरों से बदल दे गए हैं और वो व्यक्ति जो कोई भी था वो यहाँ पर इनी मेगजिन्स को पड़ने आया हुआ था गेट को लगता है कि शायद उन पर कोई नज़र रखे हुए हैं और वो काफी जादा दर जाती है टीम और सैम को दूर से दुआ आता हुआ दिखाई देता है और जब वो इसे वहाँ पर चेक करने जाते हैं तो देखते हैं कि कुछी मिंटों पेले वहाँ प सैम और टीम उस भेड की जान बचाने के लिए उसे वहाँ से खुल देते हैं लेकिन वही लोग उसी भेड को एक ट्रक से कुछल कर मार डालते हैं जिसके बाद सैम और टीम वहाँ से भाग कर केट और बाकी के लोगों के पास आ जाते हैं लेकिन तीन अजीब से दिखने वा आजात करवाती है फिर बाकी के सभी लोग भी वहाँ पर आ जाते हैं वो आदमी उनसे कहता है कि उन्होंने जो सामन वहाँ से उठाया था वो उसका था और वो उसे बीना इजाजत लिये हुए गूम रहे हैं जैफ उन सभी लोगों को धंकी देकर वहाँ से बगाने की करता है लेकिन अचानक किसी चीज में उसका पेर उलग जाता है और जमीन पर गिर जाता है और उसके पेर में एक नुकिली सी चीज घुश जाती है जिससे कि वो काफी जादा गायल हो जाता है जैफ का काफी सारा खून बैरा था वो यह से तेसे सभी लोग जैफ को जिम के पार में ले जाते हैं ताकि वो उसकी मदद कर सके जीम उनसे खेता है कि होस्पिटल यहां से 40 मील की दूरी पर है और एंबुलेंस को यहां पर आने में कम से कम एक घंटा लग सकता है जिसके बाद सभी जीम को कीचन में लेकर आते हैं और वहाँ पर उसका फरस्टेट किया ज लिए ऐक बड़े से चौपर से उसका गला कार देता है और उसका खून चारों तरफ उढ़ने लगता है और फिर जीम जेफ का सर उसके धर से लग कर देता है और बाकी सबही लोगो को एक कमरे में बंद कर देता है अब वो तीनों आदमी जीम के यहाँ पर आते हैं और हमें पता चलता है कि सेम को परिशान करने वाला वो आदमी जीम का ही बेटा ग्रेस था और बाकी के सबी लोग उसके दोस्त थे फिर जीम उने जेफ की बॉड़ी को तुकले तुकले करके सुमरों को खिलाने को कहता है ताकि उसका नामो निशान मिड़ जाए जिसके बाद जीम और उसका बेटा ग्रेस केट और बाकी लोगों के पास जाते हैं और जेफ को अपने साथ ले जाते हैं फिर वो जेफ को जमीन पर लिटा देते हैं जहांपर उसके दोनों हातों और पेरों में एक अजीब सा दिखने वाला आदमी बेड़ी या ठोक देता है और फिर जीम अपने शो के लिए रेड़ी होता है शो के दोरान ग्रेस जैब की नाक में दो लंबी लंबी स्टीक अंदर तक गुसा देता है जिससे कि उसकी नाक से खुन बेना शुरू हो जाता है और जैब को काफी ज्यादा दर्द महसूस होता है फिर वहाँ पर एक घोड़े को लाया जाता है जो की अंदर होता है और उसे कुछ भी दिखाई नहीं देता है और उसे जैब के उपर से कई बार गुजरा जाता है जिससे कि होता ये है कि घोड़े के गुजरने के साथ साथ घोड़े का पेल जैब के शरीर पर पड़ता है और उसे काफी गहरी चोट आती है और फिर होता ये है कि गोड़ा अपना ताकतवर पेर जेप के चेहरे पर पटक देता है जिससे कि जेप का चेहरा फट जाता है और सबी ओडियंस इस सीन को एंजोई करते हैं अब जिम अपना दूसरा एक्ट रेडी करता है लेकिन तब तक केट और बाकी के टीनेजर्स महासर भाग जाते हैं और उनमें से डूइट पकड़ा जाता है ग्रेस केट और बाकी लोगों के पीछे जाता है और डूइट को ग्रेस के दोस्त जिम के शोग के लिए ले जाते हैं जहांपर ड्वाइट को एक चेर पर बिठा कर उसे एक विग बिनाई जाती है और उसके मूँ में एक कपला ठूस दिया जाता है ताकि वो चिला ना सके इधर केट सेम और टीम भाग कर अपने कोटेज पर आते हैं जहांपर उनकी वेन थी लेकिन उसकी चाबी कहीं पर खो चुकी थी जिससे की सभी परशान हो जाते हैं और टीम उस वेन का लॉक तोड़कर उसे स्टार्ट करता है और वो सामने ग्रेस को खड़ावा देखते हैं जोकी गन से उनकी तरफ फायर करता है और वेन के शीशे टूड़ जाते हैं केट अपनी और बाकी लोगों की जान बचाने के लिए वेन को ग्रेस के उपर चड़ा देती है और उसे कई बार कुजलती है जिससे की ग्रेस मही पर मर जाता है और केट उसकी गन उठा कर वान से भाग जाती है इधर ड्वाइट शो के लिए रेडी होता है और शो के दोरान ड्वाइट के मूँ में एक पाइप घुसाय जाता है और उसके मूँ में डिजल पंप किया जाता है जिससे की ड्वाइट का शरीर फूलने लगता है और उसका शरीर फूल फूल कर इतना फिल जात जाता है कि पहले तो उसकी दोनों आखे बाहर आ जाती है और उसका पेट अधिक जादा फूलने के कारण फट जाता है जिसके कारण सभी ओडिन्स पर डिजल के साथ साथ ड्वाइट के शरीर के चितर भी उड़ जाते हैं शो के खत्म होने के बाद जिम को ये पत्ता चलता है कि केट और बाकी के लोग वहाँ से भाग चुके हैं और जिम उन्हें ढूणने के लिए कई सारे लोगों को अपने साथ ले जाता है जिम और उसके साथ ही केट की वेन के सामने आकर खड़े हो जाते हैं और उसे भागने से रोकते हैं लेकिन केट गाड़ी को नहीं रोकती जिससे कि जिम तो बच जाता है लेकिन कुछ लोग गाड़ी से टकरा कर मर जाते हैं और गाड़ी का एक्सिडेंट हो जाता है जिससे बचकर केट और बाकी के लोग कोटेज की तरव भागते हैं ताकि उन्हें वहाँ पर अपने फोन और मैप मिल जाएं जो कि जेफ ने उनसे चुपाई हुए थे और उन्हें सिर्फ वहाँ पर मैप मिलते हैं लेकिन फोन कहीं नहीं मिलता तब ही जिम और बाकी के विलेजर्स वहाँ पर आ जाते हैं और जब केट कोटेज का दरवाजा लगाने जाती है तो जिम अपनी गन की मदद से केट का हाथ उड़ा देता है औ लेकिन उसका पेर एक एनिमल क्रेप में फस जाता है और वह जमीन पर ही गिर जाती है केट को जमीन पर पड़ा देख एक आदमी उसकी तरफ अपनी चेंसो लेकर आता है और पहले तो वह उसकी टांग काटता है और उसके बाद वह केट के पुरे शरीर को तुकल तुकलो मे काड़ देता है अब सिर्फ टीम और सैम ही जिन्दा बचे थे टीम कोटेज के बेस्मेंट में देखता है कि कई सारी वोटका की बोटल पड़ी हुई है और वो एक प्लान बनाता है टीम जीम और बाकी के सभी लोगों को कोटेज के अंदर आने देता है और वो सैम को पीछे के दर्वाजे से भगा देता है कोटेज के बेस्मेंट में जब जिम टीम के पास पूछता है तो टीम वोटका की बोटल में आग लगाने की कोशिश करता है ताकि पूरा घर जल जाए और घर के साथ साथ जिम भी लेकिन टीम को पता चलता है कि उन वोटलों में वोटका नहीं पानी होता है और वहाँ पर मोजूद सभी लोग टीम को कई टुकडों में काट कर उसे मार डालते हैं जिसके बाद सभी अखेली बच्ची उच सेम को भागता हुआ देखते हैं और उसे बिलकुल भी नहीं रुखतें क्योंकि आगे जाकर सेम का पेर एक लेंड माइन पर पढ़ता है जिससे की वो वहीं पर रुख जाती है और बिलकुल भी नहीं हिलती लेकिन होता ये है कि एक खरगोश आकर उसकी पेंट में घुष जता है जिससे की सेम अपनी जगे से हड जाती है और लेंड माइन के फटने के साथ साथ सेम भी मरी जाती है और एसी के साथ ये मूवी भी यहीं पर खत्म हो जाती है तो दोस्तों मूवी काफी सिंपल है और मसदार भी जो स्लेशर लवर को ज़रू पसंद आईगी मूवी में केट और जेफ चार टीनेजर्स को एक विलेज में लेकर आते हैं ताकि वो वहाँ पर सोशल सर्वीज कर सके जो कि बाकी शेवरों से काफी कटा हुआ होता है यहाँ पर ना तो बिजली और ना ही कुछ होता है विलेज के ज़ाधतर लोग एक विमारे से पिडित होते हैं जो कि उन्हें अपंग बना देती है जिन में से सिर्फ जीम ही ठीक होता है जीम एक शोमेन होता है और वो अपने शोमें विलेज के लोगों का इंटर्टेमेंट करता है और इन मानसिक और शारियरिक बिमारी से पिलित लोगों का इंटर्टेमेंट होता है दूसरे लोगों के जिन्दा शिरीड के साथ खिलवाड करके तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही I hope आप सभी लोगों को ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करे और हमारे चेनल को सबस्क्राइब करके बिल नोटिफिकेशन ओन कर लिजेगा क्योंकि और भी कई सारे वीडियो जल्दी आने वाले हैं